कि वो हस्ती है जिसके कदमों में काइनात बस्ती है मा भगवान हर जगा नहीं हो सकता शायद इसी लिए भगवान ने मा को बनाया मा प्यार है मा त्याग है और नजाने क्या-क्या उपमा है मा को दी जाती है और शायद ये दुनिया भी मा के भी नाधुरी ही रहती नुस्कार दोस्तों, मैं हूँ अंकीत और आप देख रहे हैं मेरा यूटूब चैनल डोन की वब आज फिर आजिरू मैं आपके सामने एक छोटी सी कहानी लेकर कहानी जो आपको रुला देंगी, कहानी को पुरा जरूर सुनियेगा कहानी एक मा की मा अपने बाई से कहती है सुमित्रा से, सुमित्रा आज बहुत दिनों बाद, बहुत सालों बाद मेरा बेटा अजय आ रहा है उसके पढ़ाई के लिए हमने बहुत महनत की उसके पिता जी हमेसा चाहते थे कि अजय पहर लिक कर बहुत बड़ा अदली बने और वो भी अच्छी नौकरी करना चाहता था विरेश जाना चाहता था और उसके पिता ने सारी जिंदेगी जो भी कमाया अपने बेटे के लिए लगा दिया और उसे विरेश भीजने में सफल हुए आज कई दिनों बाद वो आ रहा है इसके पहले भी तो आया था लेकिन पाच्छे साल पहले जब उसके पिता जी का अंतिम सरस्कार था तब रहा था दो चार दिन लेकिन अब वो अमेरिका में बस गया है और उसने वहाँ शादि भी कर ली है मुझे उसकी बहुत याद आती है अब वो आ रहा है तो उसके लिए हमें अच्छा अच्छा खाना बनाना है और मा लग जाती ही आम काटने में उसके हातों से उन आम को काटने में तकलीफ होती है लेकिन बेटे को तो आम का अच्छा लगता है और वो आम का अचार बनाने में लगी रहती है और अपनी बाई से सुमित्रा से बात करते रहती है कुछ देर के बाद जब उसका बेटा घर पर आता है तो मा खुशी से फूली नहीं समाती और अपने बेटे को देखते ही बोलती है कितना दुबला हो गया है बेटा कहता है मा आप मुझे इतने दिनों बाद देख रहे है इसलिए आपको लग रहा है कि मैं दुबला हो गया हूँ और मा तो मा होती है उससे अपना बेटा को भी मोटा लगता हीए हमेशा दुबला ही लगता है और बेटे के आने में की खुशी में वो मा सब कुछ बनाती है जो उस बेटे को पसंद होता है बेटा सब कुछ खाता है और वहां रहता है तब मा बोलती तो अपने बीवी को, मेरी बहु को क्यों लेके नहीं आया तो वो बोलता है कि नहीं आया अगली बार जरूर लेके आऊंगा उससे अच्छा है न मा, आप हमारे साथ वहां चलो मा बोलती नहीं बेटा, मैं नहीं आ पाऊंगी मेरा दिल नहीं लगेंगा वहां बेटा मा को कहता है कि आप अकेले यहार है कि करोंगे भी क्या आप भी हमारे साथ अमेरिका चलो, वहां बहुत अच्छा है वहाँ चीजे अच्छी वहाँ घूमने मिलेंगा आपको अच्छा लगेंगा और वो अपनी मा को मनाने की कोशिश करने लगता है मा कहती है बेटा लेकिन इतना बड़ा घर ये दन दौलत ये सब कूछ खेती बाड़ी ये सब कौन समालेंगा मैं भी यहाँ से चले जाओंगी तो ये सब कुछ खराब हो जाएंगा और तेरे पिता ने इसको बहुत महनस से बनाया है बेटा मा को मनाने की कोशिश करता है और कहता है कि हम ये सब यहाँ से बेज देते हैं और आप भी मेरे साथ वहीं चलिए वहीं रहेंगे मिल जुलकर अच्छा लगेंगा हमारा पुरा परिवार वहाँ होंगा मा बहुत देर तक अपने बेटे को नहीं नहीं बोल पाती और आखरी में अजय के कहने पर उसकी मा तयार हो जाती है अमेरिका जाने के लिए अबिटा उसी रोज जाता है और उस घर का जमीन दावलट का सबका साधा करता है धन दावलट ज्र जोयलरी ुलरी वंतए सब कुछ पोख बेज देता है और इधर उसकी माँ इंतजार करते रहती है कि मेरा बेटा आएंगा ऐसा करते करते एक घंटा, दो घंटा, तीन घंटे वीच जाते हैं अब माँ को घबराट होने लगती है कि मेरा बेटा गया कहाँ और वो रोने लगती है उसका रोते हुए देख वहाँ से एक सज्जन विक्ती गुजरते रहते हैं वो उस माता जी के पास आते हैं और पूछते हैं माता जी क्या हुआ आप क्यों रो रहे हैं वो कहते हैं कि मेरा बेटा जो मुझे अमेरिका लेके जा रहा था लगबग तीन घंटे से पता नहीं कहां चले गया कहीं उसके साथ कोई अनुनी तो नहीं हो गई कहीं उसको किसी ने मार तो नहीं दिया कहीं उसके साथ कोई हासा तो नहीं हो गया वो सज्जन विक्ती उस माता जी से उसके बेटे का नाम पूछते हैं और काउंटर पर जाकर पता करने की कोशिश में लग जाते हैं कि उसका बेटा आखिरी में गया कहाँ बहुत जद्धो जहाद करने के बाद उस वेक्ति को ये पता चलता है कि उस माता जी का बेटा आजए तो 6 घंटे पहले ही अमेरिका के फ्लाइट से अमेरिका निकल चुका है यह सुनकर सज्जन वेक्ति को बहुत आगात लगता है और वो उसके मा के पास जाकर यह सारी बाते बताता है लेकिन कहते हैं न मा का दिल बहुत बड़ा होता है और उसे विश्वास नहीं होता कि उसका बेटा ऐसा कर सकता है वो सोचते हैं कि शायद कुछ जर्मत रहे होगी तभी तो उसने ऐसा किया है नहीं मेरा बेटा ऐसा कभी नहीं कर सकता हाँ उसे जरूरती रही होगी इसलिए उसने किया है और रो रो कि अपने मन को समझाती है लेकिन अब उसके सामने तो प्रशना आ जाता है कि वो रहेंगी कहाँ जिस घर में वो रहा करती थी वो घर तो उसके बेटे ने बेज दिया वो जमीन जिससे उसको अनाज पानी मिलता था वो जमीन उसके बेटे ने बेज दिया जो थोड़े वो गहने उसके पास थी वो भी उसके बेटे ने बेज दिया उसके पास तो कुछ भी नहीं था ना रहने के लिए ना सहारे के लिए रोती बिलगती वही अपने पुराने घर पर वो पहुशती है लेकिन वो घर तो उसके बेटे ने बेज दिया होता है और नया मालिक वहाँ पर रहता है उस नया मालिक के बास रोती है, गिड़गडाती है और कहती है कि मुझे यहां रहने दो मैं भले इस घर में जाडू पोचा करके जी लूँगी और आप दो टाइम का खाना दे दीजिएगा जिस घर की वो कभी मालकीन हुआ करती थी उसी घर में उसको जाडू पोचा करके रहना पड़ता है और इंतजार करती है हर दिन कि उसका बेटा आएंगा और उसे लेकर जाएंगा दोस्तों ये सिफ एक मा की विथा नहीं है आज हमारे देश में हजार वृद्धा आश्रम खुल चुके है जहाबर बच्चे अपने माबाप को ले जाकर रख देते है वो ये नहीं सोचते कि वो भी कभी वृद्ध होंगे और उनके बच्चे भी उनके साथ ऐसा ही करेंगे इस परिस्थिति को बदलने के लिए हमें अपने बच्चे को संसकार देना जरूरी है आज हम अपने माबाप के साथ जो वेभार करेंगे वही हमारे बच्चे देखकर हमाने साथ की वही वेभार करेंगे इस बात को ये समाज कब समझेंगा और कब हजारों माओं का दुख खतम होंगा आज कहते हैं कि माता पिता भगवान का रूप होते हैं और उनी भगवानों को हम अस्वर्द्र आस्रम में रखाते हैं, कैसी विडम बना है ये, और कैसा संस्कार है ये, कैसा समाज है ये, जिस हिंदू संस्कृति के हम बड़े महानता से शेखिया भगारते हैं, क्या उसमें हमें ये सिखाया जाता है, कि अपने माबाप को छोड़ दो दोस्तों अगर ये कहानी अच्छी लगी है, तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथी साथ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताईए कि आपको कहानी कैसे लगी, जैहिन